दोस्तों, आप कभी ना कभी ट्रेन जर्नी कर चुके होंगे, पर आपने कभी ये सोचा कि रेल के पट्टियों के बीच कंक्रीट स्ट्रक्चर को क्यों प्लेस किया जाता है? तो आज मैं इस वीडियो में आपको वही बताने जा रहा हूँ। इस कंक्रीट कंपोनेंट स्ट्रक्चर को इंग्लिश में स्लीपर बोला जाता है। रेल को स्ट्रॉन्ग सपोर्ट और गेज को सही ढंग से फिक्स करने के लिए इसे पेश किया जाता है। इसके अलावा ट्रेन का वेट पट्टियों में प्रॉपरली डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए और ट्रेन का मूविंग वाइब्रेशंस को ऑब्जर्व करने के लिए पेश किया जाता है। स्लीपर्स में दो प्रकार के होते हैं, एक है लॉन्गिट्यूडनल स्लीपर और दूसरा है ट्रांसवर्स स्लीपर। आपको जितने भी रेलवेज हैं उसमें आपको ट्रांसवर्स स्लीपर्स देखने को मिलता है। लॉन्गिट्यूड स्लीपर्स तो अभी कहीं पर भी यूज नहीं किया जाता है। तो स्लीपर्स में आपको कई प्रकार के भी होते हैं, जैसे कि टिम्बर और वुडन स्लीपर, दूसरा स्टील स्लीपर, तीसरा caste iron sleeper और चौथा कंक्रीट स्लीपर। indian railway में आपको मोस्टली कंक्रीट स्लीपर देखने को मिलता है, ताकि जितने भी मूविंग वाइब्रेशंस है वो प्रॉपरली डिस्ट्रीब्यूट और ऑब्जर्व कर सकें। तो ये है दोस्तों आज का वीडियो। अगर ये वीडियो आपको पसंद आने से प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। उम्मीद करता हूँ आपको कुछ नया जानने को मिला है। तो मिलते हैं अगले वीडियो पे, जब तक धन्यवाद, जय हिंद।